पर अटने धी गयो दोष्य क्यमा काुट भाय मदातीए रात्य लगातार हो रही बारिष से जनजीवन अस्त वेर्ष्ट किसानों के उत्रे चहरे फ़सलों को भारी नुक्सान तो दोस्तों ख़वर जानने से पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें इस ख़वर को लाइक करें शेयर करें कमेंड करें और देखते रहें यूपी चर्थ तर भी है उत्तर परदेश के जंपफरुकावाद में हो रही बारिश से किसानों के चेहरे मुर्जाये हुए हैं बीते दो-तिन दिनों से हो रही बारिश से जन जीवन अस्तवियस्त हो गया है और किसानों द्वारा खून पसीना बहा कर तयार की गई धान की फसल बिलकुल तयार है और धान पर बालिया निकल रही है जो धान जमीन पर गिर गया है जिसके कारण अनाज के दाने बहुत हलके होंगे या फिर धाने पढ़ जिसे देक खिसानों की चिलता बड़ती जा रही है। इस पर भी बारिश की मार पड़ रही है किसानों को इस समय राई की फसल की बुआई करनी थी अक्त्याधिक पानी बरसने के कारण राई की फसल में अब ग्रहन लग गया है यही इस्तिती बिल्कुल आलू की भी बन गई है किसानों ने यूपी शत्तमी उसको बताया कि अभी तो गनीमत है यदि हवा चल गई तो धान की फसल पूरी तरह बरवाद हो जाएगी क्योंकि बारिश के कारण धान की फसल जमीन पर गिरना शुरू हो गई है किसानों ने ये भी कहा कि यदि इसी परकार से पानी परस्ता रहा तो किसान बरवाद हो जाएगा खैर कमारगन शेत्र के हमारे सहयोगी मुहम्मद मुईत को किसानों ने बताया तो सबसे जाद है कौन सी फसल में नुक्षान हुआ दान मुआ जाद नुक्सान दान खराब होगी जी जान मुक्ता थी तेज बोले क्या नाम कमारुसें चा क्या बरशाद से नुक्सान हुआ आपके दाए अर्ताद जह हुआ है आलू जो गड़ा है वो तो चदा गया यह क्या फसलों में अर्कों सब्सक्राइब का दानी नुक्सान है जानी पानी गिरिगे दानी आदी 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 ही जाए और आलू जो गड़ा वो तो चुछ गए और सरसों की पसल दे बोई सर्थों बई है बोवी पलटना परेगा जा बोवी खताम होगी है चाली एठी अठी देखो सर्सों केत मईद भाख राब हुई गई और मका कटी डरी बहुँ खराब हुई थाज पान कट वे खुछ को बहुँ खराब हुँ आलूग फसल में क्या हुआ है आलूग फसल आदमी चुटा ही लाओ वा गरे डरी डरी सढ़े रही है बेकार हुई रही है जे नुक् खेते दादमीन जुताई ले बेव बेकार हुई रहे दान का जादा नुक्षान हुआ दान का जादा आलू का जुए